आज आपकी खराब लाइफ स्टाइल आपको मौत के मुझे ढखेलने का कारी कर देए यदि आपकी लाइफ इस्टाइल भी कुछ इस तरीके से हैं आपका मॉर्निंग से लेकर के यवनिंग तक आपका वर्क पिरियड टाइमिंग अगर कुछ इस तरह का इस बैलेंस है तो का जो हम लोग यूज कर रहे हैं तो आज की जो यूवा पिड़ी है वह तीन बीमारियों को ले करके वह काफी नुक्षान पहुचा रही है आज की यूवा पिड़ी हार्ट अटेक से नपुन सकता से और प्रेन हेमरिजी तीन चीजें जो हैं उनके लाइफ में आज आ रही है बगेर बुलाएं बिन बुलाएं क्या कभी आपने जानने की कोशिस किया कि आप अचानक जोगिंग कर रहे थे अचानक आपके सीने में दर्द हुआ और फिर आपके साथ कुछ इस तरह से हुआ कि फिर आप कभी नहीं उठे कभी जड़ा सोचिए कि आप आराम कर रहे हों में और आपके सीने में दर्द होता है अखिर क्यों है आप की खराव लाइड स्टाल आपके बॉड़ी में कोले स्टायल की मात्रह बढ़ती जारी है आपकी बॉड़ी में जो ऑईली चीज़े है उसकी मात्रह बढ़ती जा रही है हर एक चीज इंवैलिस, उनका जो बैलिस है वो बिगड़ता जा रहा है, नतीजा क्या हो रहा है आपको हाट अटेक हो रहा है, आज लड़के यह ही नहीं, लड़कियां भी इसकी सिकार हो रही है लड़कियों में भी देखा जा रहा है कि जिनकी आयू 21 वर्स से 30 वर्स की अवस्ता में है एक सर्वे में ने ये आकड़ा दिया कि उन्हें हार्ट अटाइक की समस्या काफी आ रही है यदि आप हार्ट अटाइक से बचना चाहते हैं तो आप आपको आपका दर्शन हो जाए कभी कभी इस इस तरह की दो आकर आपको खड़ी है कि फिर आपको समझ में यह करें तो क्या करें किसे रहेंगे सुसाइटी में कैसे रहेंगे दवाओं तो अपने अगर आपनी लाइफ को आप बहतर तरीके से जीना चाहते हैं तो हर अगर आपने अपने लाइफ स्टाइल को नहीं बदला तो समझ लीजिए कि आपके दर्वाजे पे मौत खड़ी है और मौत दस्तक दे रही है तो dear students and my dear friends मेरा मकसद यह है आपको safe रखना आपकी लाइफ स्टाइल को बेहतर करना है और सबसे बड़ी बात आपको क्या करना इसन कर साथ करें जहां करें इसी मैं और मौर्निंग में कम से कम कुछ वाकिंग शरूर और फिर जित्नी भी होती हैं, इनको avoid करिए, क्योंकि इसमें जो जाता है, जो fat आपके body में जाता है, वो आपके heart के लिए भी काफी नुकसान दायक होता है, आपकी brain के लिए काफी नुकसान दायक होता है, वजन बढ़ता जाता है, और नतीजा तमाम तरह की बिमारियां और cancer के आप सिकार हो जाते हैं, तो dear students, अगर आप बचना चाहते हैं, तो आपको अपनी lifestyle में आपको ही सुधार करना होगा, ये कोई और नहीं कर सकता, जितनी भी हम तली चीजे खाती हैं, जितना हम लोग high fat लेते हैं, क्या आपको मालूम है कि आपके body में जाने क बाज से ये क्या असर दिखाते हैं, ये एक तरह के जहर है, थोड़ी देर के लिए test के लिए आप जरूर खाते हैं, और थोड़ा सा आपको मजा भी आता है, क्या test चीज थी, मुझे बहुत मजा आया, लेकिन ये मजा कब सजा में बदल जाएगा, सायद आपने इसका कभी अंताजा नहीं लगाया, जलेवी सब को पसंद है, सब लोग खाना पसंद करते हैं, लेकिन ये जलेवी आपकी बॉड़ी में जाने के बाद से कम से कम 184 तरह की बिमारियों को जन्म देती हैं, और देखते ही देखते, brain hemorrhage, heart attack, नपून सकता, और तमाम तरह की परिशानि को सुधारिए, अपनी लाइफ से सराब को अलविदा कहिए, और फिर everyday exercise को अपनी लाइफ में लिए, कोसिस करिए कि बिना तलीब हुनी चीजें कम से कम, यानि तलीब हुनी चीजें जो भी हैं, उसे कम से कम ले, ताकि आपका स्वास्त और आपकी लाइफ लंबे समय तक च कि दिरे